Good morning student, I am Ritika Rathore. I will teach you subject maths for class first. आज हम आपकी बुक के चैप्टर फर्स्ट पढ़ेंगे, उसका नाम है pre concept, pre number concept. इसमें क्या है, नंबर से पहले वाले जो कॉन्सेप्ट्स आते हैं ना बच्चों, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो प्री नंबर कॉन्सेप्ट्स के क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला है let revise the following concept. कौन कौन से कॉन्सेप्ट्स होते हैं नंबर से पहले जो आते हैं। पहला है, इसमें पहली पिक्चर दे रखी है एक शॉर्ट, उसमें लिखा हुआ है शॉर्ट एंड लॉन्ग। तो ये पेन छोटी है तो इसको बोलते हैं शॉर्ट। छोटे को क्या बोलते हैं? शॉर्ट। और ये लंबी है तो इसको क्या बोलते हैं? लॉन्ग। फिर नेक्स्ट पिक्चर में आपको एक बड़ी बस दे रखी है, एक छोटी सी कार दे रखी है। तो छोटी सी कार को बोलते हैं स्मॉल और बड़ी वाली बस को क्या बोलते हैं? बड़ी चीज को बिग। फिर आपको short, long, big and small के बारे में पता चला, जैसे कि स्मॉल मतलब छोटा और बिग मतलब बड़ा, लॉन्ग मतलब लंबा और शॉर्ट मतलब छोटा। तो अब नीचे आपको एक, एक और पिक्चर दे रखी है, उसका नाम है हैवी एंड लाइट और नीचे लिखा हुआ है हैवी एंड लाइट। तो हैवी पे पिक्चर दे रखी है आपको हाथी की। तो हाथी हाई वेट, हैवी वेटेड है, मतलब भारी है, हाथी भारी है ना, तो भारी चीज को क्या बोला जाता है? हैवी, हैवी। और लाइट पे किसकी पिक्चर दे रखी है? अंट। अंट मतलब चींटी, चींटी की पिक्चर दे रखी है। चींटी बहुत लाइट सी होती है, उसमें वेट नहीं होता है, तो उसको बोला गया है लाइट। हैवी मतलब भारी चीजों को बोला जाता है और लाइट मतलब जिसमें वेट कम हो, जिसमें ज्यादा वेट ना हो। नेक्स्ट आपको पिक्चर में दे रखा है एक छोटा बच्चा और एक बड़े, बड़ा, बड़ा अंकल। उसका छोटे बच्चे के नीचे लिखा हुआ है शॉर्ट और वहां लिखा हुआ है टॉल। तो ये लंबे हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है टॉल, लंबा होना मतलब टॉल, और शॉर्ट मतलब छोटा। ये छोटा है तो यहाँ पर नीचे इसके पिक्चर के नीचे क्या लिखा हुआ है? शॉर्ट। नीचे लिखा हुआ है थिन एंड थिक और दो किताबों की फोटो दे रखी है। ये मोटी किताब है, आपको दिख रहा होगा, और ये पतली है तो ये हो गई थिन। पतले को बोलते हैं थिन और मोटे को बोलते हैं थिक। इधर एक ही पेंसिल है, एक ही पेंसिल को क्या बोलते हैं? वन। और इधर बहुत सारी पेंसिल्स हैं तो बहुत सारी पेंसिल्स को बोला जाता है मैनी। अपन ने पढ़ा अभी thin, thick, heavy, light, short, tall, one and many, ये सब, इन सब के बारे में पढ़ा अपन ने। इन सब का मैंने मतलब बताया अभी आपको। अभी आपको वापस ऊपर, ऊपर लेके जाते हैं और ऊपर क्या बताया मैंने? Short, long, big and small. Short का मतलब छोटा, लॉन्ग का मतलब लंबा और बिग का मतलब बड़ा और स्मॉल का मतलब छोटा, हैवी का मतलब भारी, लाइट का मतलब कम वेट वाला, कम भारी, शॉर्ट का मतलब छोटा, टॉल का मतलब लंबा और नीचे है थिन का मतलब पतला, थिक का मतलब मोटा, वन का मतलब एक, मैनी का मतलब बहुत सारे। और नेक्स्ट नीचे लिखा हुआ है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपन नेक्स्ट पढ़ेंगे inside and outside. What is inside and what is outside. तो नीचे एक लाइन लिखी हुई है, Tommy is inside the kennel, Tommy is inside the kennel and Kitty is outside the kennel. तो टॉमी कौन हो गया? ये डॉग। डॉग कौन है? टॉमी। टॉमी इनसाइड, इनसाइड मतलब टॉमी कहाँ बैठा है? अंदर। तो अंदर बैठने को क्या बोलते हैं? अंदर को, अंदर को बोलते हैं इनसाइड। और कैट बाहर है, Katy, Katy is outside the kennel. Cat कहाँ है? बाहर। बाहर खड़े होने को क्या बोलते हैं? आउटसाइड। तो हिंदी में इनसाइड का मतलब अंदर और आउटसाइड का मतलब बाहर। आपको समझ में आया inside and outside, what is outside and what is inside. Inside मतलब अंदर, आउटसाइड मतलब बाहर। जैसे कि इस पिक्चर में शो भी हो रहा है आपको। नेक्स्ट नीचे है क्वेश्चन दे रखा है, colour the fruit that are outside the basket. Basket के जो अंदर कल, अंदर बास्केट के जो अंदर फ्रूट्स है उन पे कलर नहीं करना है आपको। आपको अब ये पता लगाना है कि बाहर कौन से फ्रूट पड़े हैं, ये हैं या ये हैं, कौन से बाहर, ये वाले हैं या ये वाले हैं। ऑब्वियसली ये वाले ही हैं क्योंकि ये तो बास्केट थी और बास्केट के अंदर कौन है, ये रहे फ्रूट्स। तो ये वाले फ्रूट्स पे आपको कलर नहीं करना है, आपको ये वाले फ्रूट्स पे कलर करना है। ओके, तो आप सिर्फ ये बुक में ही कलरिंग करनी है, आपको बुक में पिक्चर बना के कुछ भी नहीं करना है, आपको सिर्फ बुक में ही करना है। आपको इस वाले क्वेश्चन में आउटसाइड the fruit मतलब जो बास्केट के बाहर है वहाँ पे कलर करोगे, आप सिर्फ इसमें कलर करोगे, इसमें, इनमें कलर करना है आपको। और इस क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है आपके, colour the duck that are inside the pond. जो पॉन्ड के अंदर है, पॉन्ड मतलब ये जो पानी है, पानी के अंदर कौन सी डक है, ये या ये? पानी के अंदर कौन सी डक है, ये वाली या ये वाली? ये वाली है, ये वाली है। तो आप कलर किस में करोगे, इन वाले में ही करोगे। तो आपको इस वाली में कलर करना है, इन वाली में नहीं करना है। और ये सिर्फ बुक में ही करना है आपको, कॉपी में नहीं करना है। आप इसमें कलर कर देना। ये वाला क्वेश्चन भी आपको सिर्फ बुक में ही करना है। नेक्स्ट पढ़ दें, आपको इनसाइड एंड आउटसाइड का मतलब पता चल गया। इनसाइड मतलब अंदर, आउटसाइड मतलब बाहर।
फिर नेक्स्ट है top and bottom. Top and bottom का मतलब क्या होता है? टॉप मतलब ऊपर, जैसे कि ये आपको बॉय खड़ा हुआ दिख रहा है, वो ऊपर खड़ा है तो वो क्या हो गया? ऊपर खड़ा है तो वो हो गया टॉप। ये लड़की नीचे खड़ी है तो वो क्या हो गया? बॉटम। टॉप एंड बॉटम का आपको मैं हिंदी मतलब बताती हूँ। नीचे जो लाइन लिखी हुई है उसके हिसाब से नीचे लाइन लिखी हुई है कि the boy is at the top of the stair. एक लड़का है वो स्टेयर्स, स्टेयर्स ये होती है सीढ़ियाँ, सीढ़ियों को क्या बोला जाता है? स्टेयर्स। स्टेयर्स के ऊपर कौन खड़ा है? लड़का खड़ा है, तो उसको क्या बोलते हैं? टॉप। टॉप मतलब क्या होता है? ऊपर। ऊपर खड़े होने को क्या बोलते हैं? टॉप। और the girl is at the bottom of the stair. Girl कहाँ खड़ी है? नीचे खड़ी है, तो क्या हो जाएगा? गर्ल नीचे खड़ी है तो बॉटम। तो टॉप का मतलब तो पता चल गया ऊपर, और बॉटम का मतलब पता चल गया नीचे। ओके, तो आपको पता चल गया होगा top, what is the meaning of top and what is the meaning of bottom. Okay, next नीचे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। क्वेश्चन क्या है? Draw a bird on the top of the tree. सबसे ऊपर, ट्री का सबसे ऊपर वाला हिस्सा कौन है? टॉप क्या है पेड़ पर? टॉप वाली चीज का ये रही, ये सबसे टॉप है, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है। टॉप तो यही है ना। तो आप यहाँ पे क्या करोगे, एक बर्ड ड्रॉ करनी है आपको। ओके, क्वेश्चन में लिखा हुआ है draw a bird on the top of the tree. आपको क्या करना है, आपको एक बर्ड बनाना है, वो भी ट्री के ऊपर, जहाँ मैंने आपको बताया वहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है circle the child at the bottom of the slide. आपको क्या करना है, आपको उस बच्चे पे सर्कल करना है जो बॉटम है। अब आप मेरे को बताओ बॉटम कौन सा है? बॉटम मैंने अभी बताया था, बॉटम मतलब होता है नीचे। तो नीचे कौन सा बच्चा है? नीचे ये रहा, तो आपको इस पे ऐसे सर्कल कर देना है। ओके, आपको इस पे ऐसे सर्कल कर देना है जो नीचे है, बॉटम ऑफ the slide जो नीचे है उस पर आपको क्या करना है, सर्कल करना है। आपको ऊपर जो गर्ल खड़ी है उस पर नहीं करना है, क्योंकि अपन को बॉटम पूछा है, टॉप नहीं पूछा है। टॉप में अपन को बर्ड के बारे में पूछा था। ओके, अपन को टॉप में बर्ड के बारे में पूछा था, तो अपन ने बर्ड ड्रॉ करनी है और इधर सिर्फ सर्कल करना है। ये भी क्वेश्चन सिर्फ बुक में ही करना है, आपको कॉपी में नहीं करना है। नीचे क्या है, Above and below. What is the meaning of above and what is the meaning of below? Above and below का मीनिंग क्या होता है अपन अभी पढ़ते हैं नीचे ये सेंटेंस पढ़ के। A butterfly is flying above the flower. अब इसमें आपको बटरफ्लाई कहाँ शो हो रही है? ये हो रही है, ये रही बटरफ्लाई। ये कहाँ है? फ्लावर। फ्लावर कहाँ है? ये रहा फ्लावर। फ्लावर के क्या लिखा हुआ है? A butterfly is flying, a butterfly is flying above the flower. जो बटरफ्लाई ऊपर है उसको क्या बोलते हैं? अबाव। जैसे कि ये बटरफ्लाई फ्लावर से ऊपर है, फ्लावर के ऊपर नहीं है, फ्लावर से ऊपर है, तो उसको क्या बोलते हैं? अबाव द फ्लावर। और जो अब नीचे नेक्स्ट लाइन में लिखा हुआ है, ants are moving in a line below the flower. इसमें क्या पूछा है? फ्लावर ये रहा और नीचे क्या है? फ्लावर के जस्ट नीचे क्या है? अंट्स है, ये रही अंट्स। तो वो फ्लावर के नीचे है, तो नीचे है तो उसको क्या बोलते हैं? बिलो। अबाव क्या बोलते हैं? फ्लावर के जो ऊपर है। अब ऊपर कौन है? बटरफ्लाई है। तो what is the meaning of above? Above is the meaning of ऊपर। And what is, what is the meaning of, what is the meaning of below? Below मतलब नीचे। आपको इस पिक्चर में दिख रहा होगा अंट एंड बटरफ्लाई का एग्जाम्पल दिया है। नीचे कुछ क्वेश्चंस हैं। Draw and colour a picture showing above and below. आपको क्या करना है? आपको एक पिक्चर बनानी है अबाव एंड बिलो शो। आपको क्या करनी है? एक पिक्चर बनानी है। ओके, उस पिक्चर को आपको शो करना है कि वो पिक्चर उसमें अबाव भी शो हो और उसमें अबाव भी शो होना चाहिए एंड बिलो भी शो होना चाहिए। आपको एक पिक्चर बनानी है, आपके हिसाब से जो भी पिक्चर आपको अच्छी लगे आप बना देना, उसमें आपको शो करना है above and below. Next question है colour the cloud above the boy and the land below the brown. आपको इस ऊपर जो ये जो ब्लू क्लाउड दे रखा है वहाँ पर आपको ब्लू कलर करना है, क्योंकि क्लाउड का है बॉय के अबाव है, तो आप वहाँ पर कलरिंग करोगे यहाँ पे इसमें। और नीचे आप ये जो नीचे आपको लैंड दे रखा है वहाँ पर आपको ब्राउन कलर करना है, क्योंकि ये ज़मीन नीचे है लड़के के, तो यहाँ पर आप ब्राउन कलर को करोगे। शो क्या शो करते हुए? अबाव एंड बिलो। तो आपको मैंने अभी आपको अबाव एंड बिलो का मतलब बताया, और ये जो क्वेश्चन है ये आपको सिर्फ बुक में करने हैं, ये वाला क्वेश्चन भी आपको कॉपी में नहीं करना है, आपको सिर्फ ये सब बुक में ही करना है। आपको मैंने अबाव एंड बिलो के बारे में बता दिया आज की वीडियो में, और top and bottom, inside and outside, और सम ये सब चीज़ें, जैसे कि short, long, big, small, heavy, light, short, tall, thin, thick, one, many. आज की वीडियो में बच्चों इतना ही। बाकी ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये वाला अपन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you बच्चों, स्टे होम, स्टे सेफ।